हेलो व्यूवर्स, Rasoi Ka Anand चैनल पर आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए पनीरी टमाटर की रेसिपी लेके आई हूँ। पहले हम दो चम्मच ऑयल लेंगे एक भारी तले की कढ़ाई में, उसमें एक चम्मच जीरा डालेंगे। जीरा क्रैकर हो जाएगा तो उसमें दो चम्मच कुटी हुई अदरक लहसुन की पेस्ट डालेंगे। पेस्ट डालने के बाद इसको धीमी आंच पर सेक लेंगे। व्यूवर्स, अगर आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ like, share और subscribe करिए। गैस को हम मीडियम आंच पे कर देंगे। जैसे ही अदरक लहसुन का हल्का सा भुनाई हो जाएगी तो हम इसके अंदर एक बारीक कटा प्याज और एक हरी मिर्ची को बीज निकाल के बारीक काट के वो डालेंगे। प्याज और हरी मिर्ची को डालने के बाद प्याज का हल्का सा रंग बदलने तक हम इसको भूनेंगे। जैसे ही प्याज का रंग हल्का सा चेंज होगा तो हम इसके अंदर सूखे मसाले डालेंगे। सब चीज़ें मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिख दूँगी, आप वहाँ से आराम से देख सकते हैं। प्याज को अच्छी तरह से उलट पलट कर पकाना है ताकि हर तरह, हर तरफ से उसका एक बराबर रंग आ जाए। अब हम इसके अंदर सूखे मसाले डालेंगे। पहले आधा चम्मच हल्दी डालेंगे। हल्दी पाउडर डालने के बाद आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर, एक चम्मच सूखा धनिया पाउडर डालेंगे और इसको अच्छी तरह से मिला देंगे। अच्छी तरह से सब चीज़ों को मिलाने के बाद हम इसके अंदर एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्ची का पाउडर डालेंगे और स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे और सबको अच्छी तरह से मिला देंगे ताकि मसाले सब अच्छी तरह से मिक्स हो जाएं। अब इसके अंदर हम दो उबले हुए आलू और हरा धनिया कटा हुआ डालेंगे और गैस को बंद करके एक कप ग्रेटेड पनीर डालेंगे और अच्छे से मिक्स कर देंगे। पनीर हमने गैस बंद करने के बाद ही डालना है।
अब हम इस मिक्सचर को अच्छे से मिक्स करने के बाद एक प्लेट में निकाल के ठंडा कर लेंगे। ठंडा हो जाने के बाद हम टमाटर के अंदर इसकी स्टफिंग करेंगे। टमाटर के अंदर से हमने उसका पल्प और बीज निकाल दिए हैं। अंदर से बिल्कुल इसको हॉलो कर लेना है और अच्छे से हम अपनी इसके अंदर स्टफिंग भरेंगे ताकि स्टफिंग का पूरा फ्लेवर पनीर का हमारे बाइट में आए। अब हम एक बर्तन लेंगे, उसमें दो चम्मच अमूल बटर डालेंगे। जैसे ही मक्खन पिघलेगा उसमें अपने टमाटर को रख देंगे और हल्का सा पानी का छींटा डाल देंगे। पानी ज़्यादा नहीं डालना है, एक छींटा ही डालना है पानी का। अब एक बर्तन ऊपर रखेंगे और उसके ऊपर पानी डालेंगे एक कप, जिससे कि उसकी स्टीम बनेगी और हमारे टमाटर अच्छी तरह से सॉफ्ट हो जाएँगे। पाँच से छः मिनट में हमारे टमाटो रेडी हो जाएँगे। अब हम इसकी प्लेटिंग कर लेंगे। आप प्याज, हरी मिर्ची जिसके साथ भी इसको सर्व करना चाहें इसको सर्व करिए। और जैसे भी आप इसको खाना पसंद करें, चपाती या नान के साथ आप इसको खाइए। इसको ऊपर थोड़ी सी मलाई और मलाई या क्रीम लीजिए और हरा धनिया डाल के इसको गार्निश करेंगे और इसको सर्व करेंगे। आप इसको lunch में या डिनर में जब भी पसंद करें इसको खाइए और इसका आनंद लीजिए। धन्यवाद।